नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे महाराजा छत्रसाल बुंदेलखंड विश्वविद्यालय छतरपुर से संबंधित समस्त महाविद्यालय में अगर आप सत्र 2023-24 के अंतर्गत प्राइवेट ग्रेजुएशन का कोर्स करना चाहते हैं तो इसके जो ऑनलाइन आवेदन है वो प्रारंभ हो चुके हैं। तो इससे संबंधित पूरी जानकारी आप सभी को यहाँ पे हम बताना चाहेंगे। सबसे पहले यहाँ पे जो मुख्य पोर्टल है हम इसे ओपन करते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप इसका जो लिंक है वो देख सकते हैं। यहाँ पे जो है पीडीएफ का लिंक आ चुका है और जो नोटिफिकेशन है वो भी आप 4 मार्च 2024 की डेट में देख सकते हैं, जिसमें नामांकन प्रथम वर्ष मार्च 2024 की जो परीक्षा है प्राइवेट विद्यार्थियों के लिए, उनकी जो जानकारी है यहाँ पे आ चुकी है। तो हम इस पीडीएफ को ओपन करते हैं। इसके बाद आप सभी को जानकारी बताना चाहेंगे। यहाँ पे जो हम नोटिफिकेशन ओपन करते हैं तो यहाँ पे जो पीडीएफ है इसमें पूरी जानकारी दी गई है कि आप कब से कब तक आवेदन कर सकते हैं और यहाँ पे समस्त कोर्सों के लिए, यानी महाराजा छत्रसाल बुंदेलखंड विश्वविद्यालय छतरपुर से संबंधित जितने भी महाविद्यालय हैं उन सभी महाविद्यालयों में ग्रेजुएशन प्रथम वर्ष जिसमें बीए, बीएससी, बीकॉम आदि के जो कोर्स हैं इसमें प्राइवेट, उन सभी छात्र छात्राओं के लिए यहाँ पे मार्च 2024 में जो परीक्षा होने वाली है वो इसमें अपना परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। तो सबसे पहले उन्हें अपना एनरोलमेंट करना है। तो एनरोलमेंट के लिए यहाँ पे इंफॉर्मेशन आ चुकी है। तो जो छात्र यहाँ पे प्राइवेट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं वो सबसे पहले अपना यहाँ पे नामांकन भरेंगे। नामांकन भरने के बाद उनका एग्ज़ाम फॉर्म भरा जाएगा। तो यहाँ पे आपको प्रक्रिया कब से कब तक करनी है, तो सबसे पहले नामांकन करने के लिए सामान्य शुल्क यानी दो सौ रुपये शुल्क के साथ जो है अपना आप नामांकन कर सकते हैं, जिसकी डेट 5 मार्च 2024 से 20 मार्च 2024 तक रखी गई है। तो अगर आप महाराजा छत्रसाल बुंदेलखंड विश्वविद्यालय छतरपुर के किसी भी महाविद्यालय से प्राइवेट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं सत्र 2023-24 में, तो आप 5/3/2024 से 20/3/2024 के बीच में अपना नामांकन भर सकते हैं, जिसके लिए आपको दो सौ रुपये का शुल्क भुगतान यहाँ पे करना होगा। अगर आप मध्य प्रदेश के बाहर के निवासी हैं तो आपको यहाँ पे टोटल जो सात सौ रुपये का शुल्क भुगतान यहाँ पे करना होगा। इसके साथ अगर आप इस डेट में आवेदन नहीं कर पाते हैं तो फिर आप जो है इक्कीस तीन दो हज़ार चौबीस से छब्बीस तीन दो हज़ार चौबीस तक अपना फॉर्म फिल कर पाएंगे एक सौ पचास रुपये अतिरिक्त शुल्क के साथ। अब समस्त आवेदक जो यहाँ पे अपना ऑनलाइन आवेदन करेंगे, नामांकन करेंगे, नामांकन करने के बाद आपको एग्ज़ाम फॉर्म भरने की जो डेट है बहुत जल्द इस पोर्टल पर दे दी जाएगी और इसकी जानकारी हमारे वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाई जाएगी। तो आज जो है चार तीन दो हज़ार चौबीस को नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसमें आप अपना नामांकन कर सकते हैं। अब नामांकन करने के बाद आपका जो नामांकन है वो कॉलेज से अप्रूव होगा। इसके बाद जैसे ही नामांकन नंबर आपको मिल जाता है फिर आप जो है यहाँ पे अपना एग्ज़ाम फॉर्म भर पाएंगे। तो एग्ज़ाम फॉर्म भरने की जो इन्फॉर्मेशन है बाद में यहाँ पे दी जाएगी। तो अभी आप अपना नामांकन कर लें। नामांकन में लगने वाले जो कक्षा दसवीं कक्षा बारहवीं की मार्कशीट लगेगी। इसके बाद अगर आप जो है कक्षा दसवीं में जो आपकी अंक सूची है वो जन्मतिथि सत्यापन हेतु आप यहाँ पे लगा सकते हैं। आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं तो मध्य प्रदेश का स्थायी निवासी प्रमाण पत्र और S C S T O B C category से हैं तो जाति प्रमाण पत्र। अगर आपके पास माइग्रेशन और टीसी है तो वो यहाँ पे आप लगा सकते हैं। इसके बाद आपको ये समस्त डॉक्यूमेंट्स आपके महाविद्यालय में जमा करने होंगे जिस महाविद्यालय के लिए आप आवेदन करेंगे। तो यहाँ पे बहुत जल्द इसका पोर्टल ओपन कर दिया जाएगा। तो फॉर्म आपको कैसे फिल करना है इसकी भी वीडियो हमारे माध्यम से आप तक पहुँचाई जाएगी। तो तब तक के लिए आप हमसे जुड़े रहें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली सभी जानकारी हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते रहें। साथ ही इसके जो एग्ज़ाम फॉर्म है उसकी भरने की जो डेट है यहाँ पे आएगी, तो यहाँ पे रेगुलर और प्राइवेट छात्रों के लिए सभी के लिए समान डेट होगी और साथ ही पोर्टल ओपन किया जाएगा। तो तब आप अपना एग्ज़ाम फॉर्म भी यहाँ पे भर पाएंगे और इनकी जो परीक्षा है वो मार्च और अप्रैल के बीच में यहाँ पे परीक्षा रखी जाएगी। तो यहाँ पे जल्द ही इनका टाइम टेबल भी आने वाला है। तो अगर आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी नामांकन कर लें। नामांकन के बाद की प्रक्रिया यहाँ पे हम बाद में वीडियो के माध्यम से बताएंगे। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।